ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफले 11 मई 2021 मंगलवार का दिन है वैशाक महा के कृष्ण प्रक्ष की आमावस्या ति थी है यह वैशाक की बड़ी आमावस्या रहेगी इसे सत्वाई आमावस्या के रूप में भी मनाय जाता है क्योंकि इस दिन सत्तु का दान भी किया जाता है इस नान दान तथ पित्र शाद्ध पित्र तरपन की बड़ी आमावस्या के रूप में इसे मना जाएगा यदि आप वैशाक आमावस्या की कथा सुनना चाहते हैं या फिर वैशाक आमावस्या की अधिक जानकारी जाते हैं तो हमारी चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तूत क उनको आप जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेर भी करिएगा भरणी नामक नक्षत्र होगा तो था मेस रासी में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे धिशा सूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना न मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए। इन साथ राशी वालों को सबसे अधिक फाइदा होगा। धनलाप के सांसाथ का रिक्षेतर में उन्नती तथा प्रगती के उत्तम अवसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतर तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की। आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे। आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा। इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी। अर्थिक द्रश्टी से दिन उपलब्धी कारक है। धन लाब होगा। रुका हुआ पैसा मिलेगा। नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं। उपाई के रूप में मसूर की दाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ती को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। अगर कहीं पूझी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बढ़ तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा। आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है। इसने अप सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा। भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। धर्म और अध्यात्म के प्रति विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा। जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरेन उपलब्दी हासिल करवाएगा। नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था याने जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे, उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं करकराशी की, घर में किसी के बीच बचाओ से या मध्यस्ता से दूर हो जाएगी, आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे, उपाई के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना, आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, पिछले कुछ समय चे चली आ रही, और्थिक समस्याओं का निवारन होगा, काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा, घर का माहुल पाजटिव रहेगा, अपनी पढ़ाई की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैडा हो सकती है, इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदिया भोजन के बाद खाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है, अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा वा स्वास महसूस करेंगे, तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा, अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहात मिलेगी, किसी किसी समय भाउकता और आलसी की वजह से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है, इसलिए लापरवाही न बरते, सभी कारियों को गंभीरता अब हम बात करते हैं तुला राशी की, कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे, दूसरों की समस्यावव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी, आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी, घर में बच्चों की किल इलकारी संबर्दित, कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है, संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी, नय वाहन, नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है, प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है, उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगव करने के लिए दिन उत्तम है, भाग्या आपके लिए लाबदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा, घर की सुक्सुधाओं संबंदी, कारियों में आपका समय वितीत होगा, कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुँचाने का प्रयास कर सकते हैं, आपको उपाय के रूप में, घर से निकलते समय, गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भाग्यशाली अंक पांच होगा, भाग्यशाली रंग आपका नीला होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी की, आज रोज मर्ना की दिन चरिया से हटकर, कुछ र प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना चाहिए, किसी भी काम में रिश्क न लेना चाहिए, और उपाय के रूप में, यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीब या जरवत्मन यक्ति को करेंगे, तो आपका देन शुफल दाई साबि रहेगा, आपको मनसिक्व शारीरी रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे, कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा, जिसे मन आपका प्रसन रहेगा, कुछ समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है, आज उसे पूरे करने का उचित समय है, अपने गु इशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते ही कुम्प राशी की, आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है, कोई महत्वपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है, धनलाप के सांथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है, पदोननती के सांथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था, अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी, कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी, अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्र प्राप्त होगी, दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिक्ता देना चाहिए, आपको अबशी ही उचित मार्गदर्सन प्राप्त होगा, किसी दोस्त या रिस्तिदार का सांथ आपके लिए बहुत ज़्यादा अब हम बात करते ही मीन राशी की, आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी, और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे, दो पर बार इस्तितियों में सुधार होगा, धनलाब होगा, परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा, शुब और मैंगले कारिकरम की योजना भी बनेगी, और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं